स्वास्थ और सौंधरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंधरी शैंपू बालों को जरो से पोशन देने और उन्हें मजबूत बनाने में मदद करता है शैंपू बालों के सबी प्रकारों के लिए उपियुक्त माना जाता है शेंपू करने से स्कलपर ओयल का सही इस्तर बना रहता है जिससे बाल रूखे और बीजान होने से बचे रहते हैं इसके साथ ही नारियल तिल में एंटी आक्सिडेंट प्रोपर्टिस पहे जाते हैं जो बालो की elasticity को मेंटेन करने का काम करता है नारियल तिल में मौस्चूराजिंग और हाइडरेटिंग का गुन पाय जाता है, जो बालो को संपोन पॉशन देने में मदद करTा है नारियल तिल बालो को सिल्की और शाईनी बनाने के साथ साथ बालो की पहतर ग्रोथ के लिए भी खुब इस्तेमाल में लाये जाता है नारियल तिल बालों की कहराई से सफाई करता है साथ ही डैमेज बालों को रिपेर करने में भी मदद करता है वैसे तो शैंपू और नारियल तिल दोनों को अलग-अलग भी इस्तेमाल में लाये जा सकता है लेकिन जब दोनों को साथ मिलाकर लगाये जाता है तो फाइदा काफी चौकाने वाला देखने को मिलता है तो फिर शैंपू के साथ नारियल तील को अपने बालों में कैसे अपलाई करना है इसके बारे में जानने के लिए बने रेस वीडियो के साथ इसके लिए एक बॉल में दो चमच माइल्ड या हर्बल शैंपू ले ले इसके बाद इसमें एक चमच नारियल तिल डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इस अपने पूरे बालों में अच्छे से अपलाई कर ले लगबग एक घंटाई से अपने बालों में लगा रहने दे फिर पानी से बाल दो ले वीक में दो से तिन दिन इस प्रोसेस को करने से बहतर रिजल्ट मिलेंगे शैंपू और नारियल तिल से बना बैक बालों के लिए काफी फायदेबन माना जाता है इसके नियमित इस्तमाल से बालों की ग्रूट काफी तेज हो जाती है साथी बाल शैनी दीखने लगते हैं तो फिर आज अपने इस वीडियो में अपने बालों में शैंपू के साथ नारियल तिल लगाने के कुछ पहतर इन फायदों के बारे में जाने आशाये आपको हमारा की वीडियो अवशे ही पसंद आये होगा हमारे नेने स्वास्ति और जांदरी संबंदी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ली तथा हमारे वीडियो पसंद आई हूँ तिसे लाइक और शेर चरूट करे ताकि इसी तर हम नेनी जानकारियों आग तो कोजाते रहें धनिवाद